गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ कि आप अपनी जगह पे सही होंगे। घर से बाहर नहीं निकलना है जब तक सरकार की तरफ से कोई आदेश नहीं आते कि आपके स्कूल कब लगेंगे, तब तक आपको ऑनलाइन एजुकेशन ही दी जाएगी, ठीक है। और आज का जो हमारा हिंदी का टॉपिक है क्रिया, उसे हम करते हैं। क्रिया का मतलब है कि कोई भी काम होना, ठीक है। जैसा हमने इंग्लिश में किया था an action word is called verb, तो वही हमारा हिंदी में भी है, क्रिया किसे कहते हैं। तो शुरू करते हैं। क्रिया जिस शब्द से किसी काम के करने या होने का पता चले, समझे? एक बार और रिपीट कर देते हैं। जिस शब्द से किसी काम के करने या होने का पता चले। हम उदाहरण ले लेते हैं, जैसे हम अभी पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो पढ़ना क्या है? हम एक क्रिया है, ये भी काम है। हम लिख रहे हैं, लिखना क्या है? वो भी काम है। हम पी रहे हैं, पीना क्या है? वो भी काम है, यानी कि क्रिया है, ठीक है। जो भी हम काम करते हैं या कोई अपने आप काम हो रहा है वह क्रिया है, ठीक है। तो हम करते हैं आगे क्रिया के भेद, ठीक है। क्रिया के दो भेद होते हैं। कितने भेद होते हैं? हाँ, एक होता है अकर्मक क्रिया और एक होता है सकर्मक क्रिया। समझ आया ना अच्छे से? कितने भेद होते हैं? दो। यस, पहला है अकर्मक क्रिया और दूसरा क्या है? सकर्मक क्रिया। तो आपको ये साथ के साथ अपनी नोटबुक में नोट करते जाना है, ठीक है। तो आगे हम करते हैं, जैसे हम पहले सकर्मक क्रिया को देख लेते हैं, ठीक है। सकर्मक क्रिया यानी कि कर्म के साथ, स का मतलब होता है साथ, क्या होता है? साथ, और कर्मक कर्म से, यानी कि कर्म के साथ।
जिस क्रिया में कोई कर्म होता है, क्या होता है? कर्म। जिस क्रिया में कोई कर्म होता है वह क्या कहलाती है? सकर्मक क्रिया। क्या कहलाती है? सकर्मक क्रिया। जैसे हम उदाहरण ले लेते हैं, वह आम खाता है, वह आम खाता है। अब हम क्रिया से प्रश्न पूछते हैं कि क्या, कोई भी वाक्य है, अगर हम क्रिया से क्या प्रश्न पूछेंगे कि क्या काम, मतलब क्या कर रहा है, तो वह अगर उत्तर मिलता है उसका क्या का जवाब आता है तो वह सकर्मक क्रिया होती है। जैसे अब इसी वाक्य को पढ़ते हैं दोबारा, वह आम खाता है। अब खाता से पूछेंगे हम क्या खाता है, तो क्या आंसर मिलेगा? जवाब आएगा हमारा आम। तो आम क्या हो गया हमारा? सकर्मक क्रिया। समझ आया? तो एक बार और पढ़ लेते हैं, सकर्मक क्रिया किसे कहते हैं? वह क्रिया जिस क्रिया में कोई कर्म होता है, ठीक है, वह सकर्मक क्रिया कहलाती है। अगला कर लेते हैं हम अकर्मक क्रिया। क्या है हमारा? अकर्मक क्रिया, यानी कि कर्म के बिना। अ का मतलब होता है बिना, अ का मतलब होता है बिना, और कर्मक कर्म से, यानी कि बिना कर्म से। जिस क्रिया में कोई कर्म नहीं होता, क्या नहीं होता? कर्म। जिस क्रिया में कोई कर्म नहीं होता वह कौन सी क्रिया कहलाती है? अकर्मक क्रिया। ठीक है, और जिस क्रिया, जैसे इसका उदाहरण ले लेते हैं, वह खेलता है, वह खेलता है। अब इसके अंदर क्रिया तो है, क्या है? खेलना। अब खेलना से पूछते हैं कि क्या खेलता है, तो हमें कोई भी जवाब नहीं मिलता, तो मतलब कोई कर्म नहीं, तो यह अकर्मक क्रिया है। ठीक है, तो आज के लिए हमारा इतना ही। एक बार हम आपको दिखा देते हैं कि हमने क्या-क्या किया है, आप उसको अपने कॉपी में नोट डाउन कर लेंगे।
ठीक है? तो आज का हमारा।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें।